एक बार मोहन दीपावली की खरीदी करने के लिए अपनी पत्नी के साथ में घर से निकल रहा था। वो अपनी पत्नी के पास में कमरे में गया और उसने अपनी पत्नी से कहा कि मीनू, जरा माँ को भी पूछ लेना कि उसको भी कोई दीपावली के अवसर पर कुछ चीज़ें खरीदनी हो, जरा उनको पूछ लेना। मीनू ने कहा, इस बुढ़ापे के अंदर माँ जी को क्या चाहिए, जो खाना पीना पहनने ओढ़ने की सारी चीज़ें अपने घर के अंदर उपलब्ध है, उनको इस उम्र के अंदर क्या ज़रूरत पड़ी है। फिर भी मोहन ने मीनू को समझाया कि देखो, ये पहली बार दीपावली के ऊपर जो है माताजी अपने साथ में हैं। वैसे तो सारी दीपावलियाँ सारे अवसरों पर वो घर पर गांव में ही अपने छोटे भैया के पास रहती है। जब मोहन ने ये बात बताई तो मीनू ने उचकाते हुए कहा कि जब आपको इतनी ही ज़्यादा माँ जी की पड़ी है तो जाकर के खुद ही क्यों नहीं पूछ लेते। मोहन अपनी माँ के पास में जाता है और माँ से जाकर के कहता है कि माँ, हम दीपावली का कुछ सामान खरीदने के लिए बाजार जा रहे हैं, आपको भी अगर कोई चीज़ वस्तु लानी हो तो मुझे बता दो। माँ ने कहा, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मोहन ने अपनी माँ से बार बार आग्रह किया कि माँ, जो किसी चीज़ की ज़रूरत है आप मुझे ज़रूर बता दो। तब जाकर माँ ने कहा कि थोड़ी देर रुको, मैं जो मंगवाना चाहती हूँ शायद तुम जल्दबाजी के अंदर फिर बाजार से लाना भूल जाओ, मैं तुम्हें लिख करके देती हूँ। माँ अंदर गई और एक लिस्ट, एक सूची बना हुआ पत्र जो है वो अपने बेटे मोहन के हाथ में थमा दिया। अब मोहन और मीनू सीधे जाकर के गाड़ी में बैठे। वो लिस्ट अपनी जेब में रखते हुए उसने मीनू से कहा कि देखो, मैंने कहा था ना कि माँ को भी कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, माँ ने मेरे को अपनी पर्ची बना करके दी है। मीनू ने कहा, चलो कोई बात नहीं, मैं पहले अपना सारा सामान खरीद लेता हूँ, उसके बाद में तुम माँ जी को क्या क्या चाहिए वो सारी चीज़ें खरीद लेना। बाजार में मीनू अपनी सारी चीज़ें खरीदने के बाद में थकी हारी गाड़ी में आकर के बैठी। तब मोहन ने कहा कि मुझे भी माँ जी के लिए कुछ सामान खरीदना है। और ये कहकर के उसने अपनी जेब में से पर्ची निकाली और पर्ची को निकाल कर के वो पढ़ने लगा। उधर मीनू की नज़र पड़ी, पर्ची काफ़ी लंबी थी। उसने तुरंत कहा कि देखो कितना सारा सामान माँ जी ने मंगवाया है, शायद घर पर उनके छोटे बेटे के लिए सामान की लिस्ट बना रखी होगी। लेकिन उधर क्या था, मोहन बिल्कुल गुमसुम सा, बिना कोई प्रत्युत्तर दिए उसके तो आंखों में से टप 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 करके आंसू टपक रहे थे। मीनू कुछ समझ नहीं पाई। उसने पत्र को उठाया और वो पढ़ने लगी। माँ जी ने लिखा था, बेटे बाजार में खरीदारी करने जा ही रहे हो, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं थी, पर अब तुम जब जिद ही कर रहे हो तो बाजार की किसी दुकान के ऊपर अगर बेटे माँ के लिए थोड़ा बहुत टाइम मिले तो टाइम लेकर के ज़रूर आना।
मुझे एक अरसा हो गया है अपने बेटे के पास में बैठे हुए, अपने बेटे को अपनी गोद के अंदर रख करके उसके सिर पर हाथ रखे हुए, उसको सहलाए हुए, बेटे मुझे बस थोड़ा सा वो टाइम बाजार से ज़रूर लेकर के आना। मैं नहीं जानती आने वाली दीपावली पर मैं तुम लोगों के साथ में होंगी या नहीं, या ये दुनिया छोड़ चली होंगी, लेकिन बस इतना ज़रूर करना बेटे कि कहीं अगर थोड़ा बहुत माँ के लिए समय मिले तो समय ज़रूर लेकर के आना। साथियों, बस इस कहानी का मतलब यही था कि हमारे माँ बाप को बुढ़ापे के अंदर सिर्फ हमारे प्यार के दो बोल चाहिए। हम अगर उनके पास बैठ करके थोड़ी सी बातें कर लेते हैं तो उनके दिल को प्रसन्नता मिलती है। बस मेरे कहने का यही एकमात्र मकसद था। जय राम जी की।